जिस दिन फिल्म Sholay के लिए अमजद खान को सिलेक्ट किया गया था, उस दिन उनके बेटे शादाब का जन्म हुआ था। ये वक्त ऐसा था, उनकी आर्थिक हालत बेहद खराब थी। बेटे के जन्म के तुरंत बाद ही वो शूटिंग के लिए निकल गए थे। वो बहुत शर्मिंदा थे क्योंकि उनके पास पत्नी और बेटे को डिस्चार्ज कराने के लिए पैसे नहीं थे। तब इसे बुरे दौर में चेतन आनंद ने उन्हें चार सौ रुपये देकर मदद की थी। पैसे मिल जाने के बाद वो पत्नी और बेटे को डिस्चार्ज कराकर घर ले आए थे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अरुण, आपका हमारे चैनल jeet pakki में एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, jeet pakki में हम लाते हैं आपके लिए मोटिवेशनल स्टोरी, जिससे आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो फिर किस बात की देर, लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, आज की मोटिवेशनल स्टोरी में हम अमजद खान के जीवन की सैर कराएंगे। दोस्तों, अमजद खान की लाइफ कई ट्रेजेडी से भरी रही। तीस के दशक के top most actor Jayant Zakaria Khan के बेटे होने के बावजूद उन्हें इंडस्ट्री में खुद की पहचान बनाने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ा। अमजद खान का जन्म बारह नवंबर उन्नीस सौ चालीस को पेशावर में actor जयंत के घर हुआ था। पेशावर अब पाकिस्तान का हिस्सा है। उन्नीस सौ सैंतालीस के भारत पाकिस्तान बंटवारे के बाद उनका पूरा परिवार मुंबई शिफ्ट हो गया था। अमजद खान की स्कूलिंग बांद्रा के सेंट एड्रिब हाई स्कूल से हुई और आरडी कॉलेज से उन्होंने ग्रेजुएशन किया। अमजद ने एक्टिंग के सारे गुण अपने पिता से ही सीखे। एक्टिंग के लिए उनकी मां भी उन्हें प्रेरित किया करती थी। अमजद खान ने ग्यारह साल की उम्र से ही उन्होंने फिल्मों में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम करना शुरू कर दिया था। फिल्म का नाम था नाजनीन। इस फिल्म में उन्होंने अपने पिता के साथ स्क्रीन शेयर किया था। उसके बाद उन्होंने राज कपूर की बनाई फिल्म दिल्ली दूर नहीं है में काम किया था। दोस्तों, फिल्मों में छोटे-मोटे रोल करने के साथ अमजद खान डायरेक्टर के आसिफ को असिस्ट करने लगे थे। उन्होंने फिल्म लव एंड गॉड में के आसिफ के साथ बतौर असिस्टेंट काम किया था। फिल्म की शूटिंग जारी ही थी कि के आसिफ की मौत हो गई। के आसिफ की मौत के बाद अमजद डायरेक्शन छोड़ एक्टिंग में पूरी तरह रम गए। दोस्तों, ये वो वक्त था जब सलमान खान के पिता राइटर सलीम फिल्म Sholay में गब्बर सिंह की भूमिका के लिए एक कलाकार की तलाश में थे। इसी दौरान अमजद से मुलाकात हुई। सलीम ने कहा कि उन्होंने एक कहानी लिखी है जिसे रमेश सिप्पी डायरेक्ट कर रहे हैं। फिल्म में एक रोल है जिसके लिए उन्हें ऑडिशन देना होगा। अमजद खान का सिलेक्शन हो गया। दोस्तों, आपको बता दें कि गब्बर के रोल के लिए रमेश सिप्पी की पहली पसंद डैनी थे, लेकिन वो धर्मात्मा की फिल्म में बिजी थे।
शुरुआत में लोग अमजद की आवाज़ का मजाक बनाते थे। Sholay फिल्म की शूटिंग के दौरान लोग अमजद खान को ताना मारते थे। लोग कहते थे कि आवाज़ में दम नहीं है तो ये धर्मेंद्र, अमिताभ और संजीव कुमार को क्या टक्कर देंगे। Sholay की शूटिंग के वक्त उन्हें पहले दिन कितने आदमी थे डायलॉग बोलना था, लेकिन वो ठीक से नहीं बोल पा रहे थे। अमजद ने 40 रीटेक लिए लेकिन डायलॉग नहीं बोल पाए। रमेश सिप्पी ने उन्हें आराम करने भेज दिया। अमजद स्वयं भी बहुत परेशान थे क्योंकि उन्होंने इस रोल के लिए बहुत तैयारी की थी। इस बात से आहत वो पूरी रात भर रोए, लेकिन अगले दिन उन्होंने कुछ टेक में ही सीन पूरा कर लिया। बचपन में अमजद खान के घर एक धोबी आता था जो कहता था, अरे ओ शांता। धोबी के इसी अंदाज को उन्होंने अपने डायलॉग में कॉपी किया जो डायरेक्टर रमेश सिप्पी को बहुत पसंद आया। फिल्म Sholay का डायलॉग अरे ओ सामा कितने आदमी थे बहुत पॉपुलर हुआ था। दोस्तों, Sholay की शूटिंग के दौरान शुरुआती दिनों के संघर्ष के कारण ये चर्चा होने लगी कि अमजद खान का काम अच्छा नहीं है और शायद उन्हें फिल्म से निकाल भी दिया जाए। फिल्म फ्लॉप ना हो जाए इस डर से सलीम ने रमेश सिप्पी से कहा था कि अगर वो अमजद खान से संतुष्ट नहीं है तो इस रोल के लिए किसी दूसरे के बारे में सोच सकते हैं। इसके बाद ये बात चर्चा में रही कि फिल्म Sholay से अमजद खान को निकाल दिया गया। हालांकि अंत तक रमेश सिप्पी गब्बर के रोल के लिए अमजद खान के फेवर में ही रहे। दोस्तों, इन अफवाहों की भनक अमजद खान को भी हुई। साथ ही उन्हें इस बात का बुरा लगा कि जिस शख्स ने उनके नाम की सिफारिश फिल्म के लिए की वही मुझे निकालना चाहता है। इसके बाद अमजद के मन में सलीम खान के लिए गलतफहमी बस गई जो हमेशा रही। फिल्म Sholay के बाद उन्होंने कभी भी सलीम खान के साथ किसी दूसरी फिल्म में काम नहीं किया। दोस्तों, Sholay फिल्म में जिस दिन सिलेक्शन हुआ था उसी दिन उनका बेटा शादाब का जन्म हुआ था। आर्थिक हालात बहुत दयनीय थे। हॉस्पिटल से बेटे और पत्नी को डिस्चार्ज कराने के लिए पैसे नहीं थे। तब इस बुरे वक्त में चेतन आनंद ने उन्हें चार सौ रुपये देकर मदद की थी। दोस्तों, अमजद खान की बड़ी ख्वाहिश थी कि Sholay में उनकी एक्टिंग को उनके पिता देखें, लेकिन किस्मत को ये मंजूर नहीं था। 15 अगस्त 1975 को फिल्म Sholay रिलीज हुई थी, लेकिन इससे ढाई महीने पहले ही यानी 2 जून 1975 को उनके पिता जयंत का निधन हो गया। इस वजह से उनकी ये ख्वाहिश ताउम्र अधूरी रही। दोस्तों, अमजद खान चाय के बहुत बड़े शौकीन थे। वो एक दिन करीब 30 कप चाय पी जाते थे। जब उन्हें चाय टाइम पर नहीं मिलती थी वो परेशान हो उठते थे। एक बार वो पृथ्वी थिएटर में नाटक का रिहर्सल कर रहे थे। उस दौरान उन्हें चाय नहीं मिली। वजह पूछने पर पता चला कि दूध खत्म हो गया है। अगले दिन अमजद एक भैंस को लेकर गए और उसे सेट पर ही बांध दिया। उसके बाद चाय बनाने वाले से कहा कि कुछ भी हो जाए, चाय किसी भी हाल में मुझे मिलनी ही चाहिए। अब आपको अमजद खान की लव स्टोरी के बारे में बताते हैं। इनकी लव स्टोरी किसी फिल्म से कम नहीं है। अमजद खान की पत्नी सेहला उनकी पड़ोसी थी।
तब शैला की उम्र चौदह साल की थी। उस समय अमजद खान ग्रेजुएशन कर रहे थे। दोनों कभी कभार साथ में बैडमिंटन खेलते थे। शैला उन्हें भाई कहकर पुकारती थी। एक दिन अमजद खान उनके पास गए और कहा कि तुम मुझे भाई ना कहा करो। कुछ दिन बाद शैला स्कूल से लौट रही थी, तभी अमजद ने उन्हें रोककर उनके नाम शैला का मतलब पूछा। वो जवाब देती इससे पहले ही अमजद खान ने खुद ही नाम का अर्थ बताया, जिसकी आंखें डार्क हों। फिर आगे कहा कि तुम जल्दी ही बड़ी हो जाओ, मैं तुमसे शादी करूंगा। जब शैला के घर वालों को पता चला कि लड़के की उम्र ज़्यादा है तो प्रस्ताव ठुकरा दिया, यानी घर वालों ने शादी के लिए मना कर दिया। कुछ दिन के बाद शैला के पिता ने उन्हें अलीगढ़ पढ़ाई के लिए भेज दिया। अमजद और शैला खत के जरिए बातें किया करते थे। कुछ हफ्ते शैला बीमार होने के कारण मुंबई वापस आ गईं। शैला का एक विषय फारसी था, जिसकी क्लास वो अमजद खान से लिया करती थीं। इस दौरान दोनों और करीब आ गए। फिर दोबारा अमजद ने शादी का प्रस्ताव शैला के घर भेजा, फिर वो मान गए और दोनों ने शादी उन्नीस सौ बहत्तर में कर ली। दोस्तों, फिल्म Sholay की रिलीज के कुछ दिन ही गुजरे थे कि अमजद खान एक हादसे का शिकार हो गए। फिल्म द ग्रेट गैम्बलर की शूटिंग के दौरान उनका कार एक्सीडेंट हो गया, जिससे वो बुरी तरह से घायल हो गए। कुछ समय बाद वो सही हो गए, लेकिन दवाइयों का रिएक्शन हो गया। उनका मोटापा तेजी से बढ़ने लगा। हालात ये हो गए कि वो ढंग से चल भी नहीं पा रहे थे। एक इंटरव्यू में उन्होंने खुलासा किया था कि ये सज़ा उन्हें अल्लाह ने दी है। दरअसल फिल्म Sholay की रिलीज से पहले ही दुआ मांगी थी कि अगर फिल्म सुपरहिट हो जाएगी तो वो फिल्मों में काम करना बंद कर देंगे। फिल्म जब सुपरहिट हुई तो उन्होंने अल्लाह से अपना वादा पूरा नहीं निभाया और फिल्मों में काम करते रहे। दोस्तों, अमजद खान ने अपने फिल्मी कैरियर में पचपन से ज़्यादा फिल्में की थीं। विलेन के साथ उन्होंने कॉमेडी जॉनर की फिल्में भी की थीं। इसके अलावा उन्होंने उन्नीस सौ तिरासी की फिल्म चोर पुलिस और उन्नीस सौ पचासी की फिल्म अमीर आदमी गरीब आदमी का डायरेक्शन भी किया था। उन्नीस सौ छियानवे को फिल्म कलिंगा उनके कैरियर की आखिरी फिल्म थी। अमजद खान का इक्यावन साल की उम्र में हार्ट अटैक की वजह से निधन हो गया था। जिंदगी भर वो संघर्ष करते रहे, लेकिन फिर भी वो अपने काम में लगे रहते थे। उन्हें अल्लाह पर पूरा विश्वास रहता था। वो कहते थे कि उससे दिल से मांगी दुआ जरूर कबूल होती है। दोस्तों, अब हम विदा लेते हैं, फिर हाजिर होंगे एक नई मोटिवेशनल स्टोरी के साथ। आज की मोटिवेशनल स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।